नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी लोगों का Sonu study classes YouTube channel. दोस्तों, आज मैं आप सभी लोगों को एनसीईआरटी बुक क्लास टेंथ सामाजिक विज्ञान चैप्टर छः काम आराम और जीवन पर प्रश्न उत्तर मैं आप लोगों को इस वीडियो में बताऊंगा। प्रश्न नंबर एक, अठारहवीं सदी के मध्य में मध्य से लंदन की आबादी क्यों फैलने लगी, कारण बताइए। उत्तर, अठारहवीं सदी के मध्य से लंदन की आबादी तेजी से बढ़ने लगी। इसकी आबादी छः लाख पचहत्तर हज़ार तक पहुंच चुकी थी। इसके लिए निम्नलिखित कारण उत्तरदायी थे। क, लंदन में औद्योगिक क्रांति के कारण आबादी तेजी से बढ़ी। हालांकि लंदन में विशाल कारखाने नहीं थे, फिर भी प्रवासी आबादी चुंबक की तरह उसी तरफ खींची चली आती थी। गैरेथ स्टेटमैन जेन्स के शब्दों में उन्नीसवीं शताब्दी का लंदन क्लर्कों और दुकानों, छोटे पेशेवरों को निपुण कारीगरों, नौकरों, दिहाड़ी मजदूरों, कुशल व शारीरिक श्रम करने वाले वालों की बढ़ती आबादी, सिपाहियों, फेरी वालों और भिखारियों का शहर था। ख, रोजगार प्राप्त करने लोग लंदन की तरफ क्यों तरफ आ रहे थे? लंदन की गोदी के अलावा मुख्य रूप से पांच तरह के बड़े उद्योगों में बहुत सारे लोगों को काम मिला हुआ था। ये उद्योग थे परिवहन और जूता उद्योग, लकड़ी व फर्नीचर उद्योग, धातु एवं इंजीनियरिंग उद्योग, छपाई और स्टेशनरी उद्योग तथा शल्य चिकित्सा उपकरण के घड़ी जैसे सटीक माप वाले उत्पादों और कीमती धातुओं की चीज़ें बनाने वाले उद्योग। ग, पहले विश्व युद्ध के दौरान लंदन में मोटर कार और बिजली के उपकरण का भी उत्पादन होने लगा और विशाल कारखानों की संख्या बढ़ते बढ़ते इतनी हो गई कि शहर की तीन चौथाई नौकरियां इन्हीं कारखानों में सिमट गई। प्रश्न नंबर दो, उन्नीसवीं और बीसवीं सदी के बीच लंदन में औरतों के लिए उपलब्ध कामों में किस तरह के बदलाव आए? यह बदलाव किन कारणों से आए? उत्तर, अठारहवीं सदी के अंत में और उन्नीसवीं सदी के प्रारंभ में फैक्ट्रियों में बहुत सारी औरतें काम करती थी। जैसे जैसे तकनीक में सुधार आया, कारखानों में औरतों की नौकरियां छिनने लगी और वे घरेलू कामों में सिमट कर रह गईं। अठारह सौ इकसठ की जनगणना से पता चला कि लंदन में लगभग ढाई लाख नौकर हैं। उनमें औरतों की संख्या बहुत ज़्यादा थी, जिनमें से अधिकांश हाल ही में शहर में आई थी। बहुत सारी औरतों परिवार की आय बढ़ाने के लिए अपने मकानों को भी इस्तेमाल करती थी। ये या तो किसी को भाड़े पर रख लेती थी या फिर या घर पर ही रहकर सिलाई, बुनाई, कपड़े धोने या माचिस बनाने जैसे काम करती थी। बीसवीं सदी में हालात फिर बदले और औरतों को युद्धकालीन उद्योगों और दफ्तरों में काम मिलने लगा तो वे घरेलू काम छोड़कर फिर बाहर आने लगी। प्रश्न नंबर तीन, विशाल शहरी आबादी के होने से निम्नलिखित पर क्या असर पड़ा है? ऐतिहासिक उदाहरणों के साथ समझाइए। क, जमींदार। ख, कानून व्यवस्था संभालने वाला पुलिस अधीक्षक। ग, राजनीतिक दल का नेता। उत्तर, जमींदार वर्ग। यह वर्ग बड़ी बड़ी जमीनों का मालिक होता था। जब शहरों का विकास हुआ तो यह वर्ग शहरों में आकर रहने लगा था। इनकी ग्रामीण जीवन शैली पूरी तरह से बदल गई। जब शहरों में आबादी बढ़ने के कारण रहन, रहने की समस्या उत्पन्न हुई तब इन, इस वर्ग ने इस समस्या को हल करने में अपना योगदान दिया। जब मिल मालिकों को सरकार ने शहरों में निवास के नए मकान बनाने की ज़िम्मेदारी नहीं, जिम्मेवारी नहीं ली, तब इन वर्ग ने अपनी भूमि पर छोटे छोटे मकान या चाल आदि बनाकर मजदूरों को, कारीगरों को किराए पर दिए, जिससे ये धनी हो गए और जल्द ही जल्द धन से शहरों में इन्होंने अपने कारखाने स्थापित कर लिए। जब शहरों में शराबखोरी और गंदगी का माहौल उत्पन्न हो गया तो इस वर्ग ने इनको, इनसे निपटने के लिए संयमता आंदोलन प्रारंभ किया। ख, कानून व्यवस्था संभालने वाला पुलिस अधीक्षक। शहरों में जब जनसंख्या बढ़ने लगी तब यहाँ पर कई तरह के अपराध भी होने लगे, क्योंकि गाँव से ज़्यादा लोग यहाँ पर काम की तलाश में आते और जब उन्हें काम नहीं मिलता तो अपनी रोजी रोटी चलाने के लिए अपराध करने लगे। ऐसे में जिला प्रमुख पुलिस अधिकारी या पुलिस अधीक्षक की कानून व्यवस्था को बनाए रखने में महत्वपूर्ण भूमिका हो गई, क्योंकि परोपकारी जहाँ गंज में नैतिकता को लेकर चिंतित थे, वहीं उद्योगपति परिश्रमी और अनुशासित मजदूर वर्ग की चाह के कारण परेशान थे। अतः पुलिस द्वारा अपराधियों पर नज़र रखी गई, साथ ही उनकी ज़िंदगी के तौर तरीकों की जाँच की जाने लगी। जनता में अनुशासन बनाए रखने के लिए पुलिस और शासन द्वारा अपराधों के लिए कड़ी से कड़ी सजा दी गई। पुलिस द्वारा प्रशासन कार्यों से सख्ती से निपटा गया। यह सभी कार्य पुलिस अधीक्षक ने अधीन पुलिस विभाग के अन्य अधिकारियों द्वारा किए गए। इसके अतिरिक्त शासन द्वारा लायन, लायक गरीबों, लायक गरीब लोगों के लिए रोज़गार उपलब्ध करवाए गए ताकि वे अपराध की ओर आकर्षित न हों। ग, राजनीतिक दल का नेता है। जब शहरों का विकास हुआ तो यहाँ पर अन्य चीज़ों के विकास के साथ साथ राजनीतिक गतिविधियों, गतिविधियाँ भी आरंभ हुई। जब जनसंख्या वृद्धि के कारण यहाँ पर अनेक समस्याएँ उत्पन्न हुई तब अवसरवादी नेताओं ने इनका लाभ उठाते हुए मजदूरों और कारीगरों के संगठन बनाए और हड़तालें आदि करवाने लगे। इन्होंने जनता को आश्वासन दिया कि वे उनकी समस्याओं का जल्द से जल्द हल करवाएँगे। इस कारण से इन्होंने अपने और अपने दल के लिए जन समर्थन प्राप्त करने का प्रयास किया। प्रश्न नंबर चार, निम्नलिखित की व्याख्या करें। क, उन्नीसवीं सदी में धनी लंदन वासियों ने गरीब के लिए मकान बनवाने की ज़रूरत का समर्थन क्यों किया? ख, बम्बई की बहुत सारी फ़िल्में शहर में बाहर से आने वाली, आने वालों की ज़िंदगी पर आधारित क्यों होती थी? ग, उन्नीसवीं सदी के मध्य में बम्बई की आबादी में भारी वृद्धि क्यों हुई? उत्तर क, उन्नीसवीं सदी में धनी लंदन वासियों ने गरीबों के लिए मकान बनवाने का समर्थन निम्नलिखित कारणों से किया। नंबर एक, गरीबों के एक कमरे वाले मकानों में भीड़ रहती थी, वहाँ हवा निकासी का इंतजाम नहीं था और साफ सफाई की सुविधाएँ नहीं थी। ख न, नंबर दो, खस्ताहाल मकानों के कारण आग लगने का खतरा बना रहता था। नंबर तीन, इस विशाल जनसमूह के कारण सामाजिक उथल पुथल की आशंका दिखाई देने लगी थी। 1917 ईस्वी की रूसी क्रांति के बाद यह डर काफ़ी बढ़ गया था, लंदन के गरीब कहीं विद्रोह न कर दें। इस आशंका से निपटने के लिए मजदूरों के लिए आवासीय योजना शुरू हो गई। ख, बम्बई में जो फिल्में बनी उनमें से कई फिल्में बाहर से आने वाले लोगों की ज़िंदगी पर आधारित होती थी। इसके कई कारण थे। नंबर एक, इनमें उनके जीवन में आने वाली दैनिक समस्याओं का दिखावा गया दिखाया गया। नंबर दो, इनमें लोकप्रिय गीतों द्वारा शहरों के अंत विरोधों को दर्शाया गया, जैसे सी I D का गाना ये दिल है मुश्किल जीना, यहाँ जरा हटके जरा बचके, यह है बम्बई मेरी जान। नंबर तीन, इनमें उन लोगों के जीवन को भी दर्शाया गया जो बम्बई को सपनों का शहर समझकर आते थे और यहाँ पर अनेक कठिनाइयाँ कठिनाइयों का सामना करते थे। नंबर चार, इनमें शहरी अमीरों और बाहर से आने वाले गरीबों के बीच के अंतर्विरोधों को स्पष्ट रूप से दर्शाया जाता था। नंबर पाँच, बाहर से आने वाले लोगों को बम्बई के जीवन में गंदा वातावरण, आवासीय मकानों का अभाव, लोगों का संकीर्ण दृष्टिकोण, मानव मूल्यों की उपेक्षा, गरीबी और अपराध को फिल्मों में दिखाया गया। ग, उन्नीसवीं सदी के मध्य में बम्बई की आबादी में भारी वृद्धि के कारण। नंबर एक, शहरी आकर्षण। बम्बई की आबादी बढ़ने का मुख्य कारण लोगों का शहरों के प्रति बढ़ता आकर्षण था, जिससे आकर्षित होकर लोग यहाँ पर आकर रहने लगे। उन्होंने आधुनिक जीवन शैली को अपनाने के साथ साथ रोजगार के नए अवसरों की तलाश कर अपना जीवन स्तर ऊँचा उठाया, जैसे रहन सहन की आधुनिक जीवन पद्धति, रोजगार के नए अवसर आदि।
नंबर दो, व्यापारिक कारण। बम्बई देश की प्रमुख बंदरगाहों में से एक है। यहाँ से बड़ी मात्रा में वस्तुओं का आयात निर्यात होता था। इस कारण यह पश्चिमी भारत का प्रशासनिक और व्यापारिक केंद्र बन गया, जिससे लोग नवीन व्यापारी, व्यापारिक अवसरों को प्राप्त करने के लिए यहाँ आने लगे। नंबर तीन, रोजगार के नवीन अवसर। अठारह सौ उन्नीस में बम्बई को प्रेसिडेंसी की राजधानी घोषित कर दी, दिया गया। परिणाम स्वरूप बम्बई एक प्रमुख व्यापारिक केंद्र के रूप में प्रकट हो गया। इस कारण व्यापारी, महाजन, जमींदार आदि यहाँ पर नवीन व्यापार के लिए आने लगे। आम ग्रामीण लोग यहाँ पर रोजगार के अवसर को प्राप्त करने के लिए यहाँ फिल्मी जगत में अपना भाग्य आजमाने के लिए आने लगे। नंबर चार, आवागमन का विकास। मुंबई जब प्रमुख व्यापारिक और प्रशासनिक केंद्र बन गया, तब यहाँ पर आवागमन की सुविधाओं का भी विकास हुआ, जिस कारण लोगों का यहाँ आना जाना आसान हो गया। नंबर पाँच, प्राकृतिक प्रकोप। अठारह सौ अट्ठासी से अठारह सौ नवासी के बीच कच्छ के सूखे क्षेत्रों में अकाल पड़ने के कारण लोग यहाँ पर काम की तुलना में आए। अठारह सौ अट्ठानवे में जब प्लेग एक महामारी के रूप में फैला, तब भी लोग इससे बचने के लिए बम्बई आ गए। अंततः उपरोक्त कारणों से बम्बई की आबादी बढ़ गई। चर्चा करें। प्रश्न नंबर एक, लोगों को मनोरंजन के अवसर उपलब्ध कराने के लिए इंग्लैंड में उन्नीसवीं सदी में मनोरंजन के कौन-कौन से साधन सामने आए? उत्तर, उन्नीसवीं सदी में इंग्लैंड में मनोरंजन के निम्नलिखित साधन सामने आए। नंबर एक, लंदन के अमीर वर्ग के लोगों के लिए एक वार्षिक उत्सव होता था जिसे लंदन सीजन कहा जाता था। इसमें ऑपेरा, रंगमंच और शास्त्रीय संगीत आदि कई प्रकार के सांस्कृतिक कार्यक्रम किए जाते थे। नंबर दो, मेहनतकश अपना खाली समय पब या शराबघरों में बिताते थे। इस मौक़ों पर वे खबरों का आदान प्रदान भी करते थे और कभी-कभी राजनीतिक कार्रवाइयों के लिए गोलबंदी भी करते थे। नंबर तीन, उन्नीसवीं सदी में लोगों को इतिहास की जानकारी देने के लिए बहुत सारे पुस्तकालय, कला दीर्घाएँ और श्रृंखलाएँ खोले गए, जिसमें काफ़ी संख्या में दर्शक आते थे। नंबर चार, निचले वर्ग के लोगों में मनोरंजन के साधन के रूप में संगीत सभा काफ़ी लोकप्रिय थी। नंबर पाँच, बीसवीं सदी के प्रारंभ तक विभिन्न पृष्ठभूमि के लोगों के लिए सिनेमा मनोरंजन का ज़बरदस्त साधन बन गया। नंबर छः, औद्योगिक मजदूर छुट्टी के दिनों में समुद्र के किनारे जाकर धूप और स्वच्छ हवा का आनंद उठाने लगे। प्रश्न नंबर दो, लंदन में आए उन सामाजिक परिवर्तनों की व्याख्या करें जिसके कारण भूमिगत रेलवे की जरूरत पैदा हुई। भूमिगत रेलवे के निर्माण की आलोचना क्यों हुई? उत्तर, भूमिगत रेलवे की आवश्यकता। नंबर एक, इंग्लैंड में औद्योगिक क्रांति के बाद लोग बड़ी संख्या में शहरों की तरफ रुख करने लगे। हालाँकि लंदन में विशाल कारखानों कारखाने नहीं थे, फिर भी प्रवासी आबादी लंदन की तरफ आने लगी। नंबर दो, लंदन की गोदी के अलावा मुख्य रूप से पाँच तरह के बड़े उद्योग में बहुत सारे लोग काम पर लगे हुए थे। परिधान और जूता उद्योग, लकड़ी की फर्नीचर उद्योग, धातु एवं इंजीनियरिंग उद्योग, छपाई एवं स्टेशनरी उद्योग तथा शल्य चिकित्सा उपकरण उद्योग आदि। नंबर तीन, लंदन में आबादी बढ़ने के साथ साथ अपराध भी बढ़ने लगे। 1870 के दशक में लंदन में आवास, भोजन तथा साफ सफाई की समस्याएँ बढ़ने लगी। नंबर चार, लोगों के लिए अच्छे आवास की व्यवस्था करना जरूरी हो गया था। विश्व युद्धों के दौरान मजदूर वर्ग के लिए आवास का इंतजाम करने की जिम्मेदारी ब्रिटिश राज्य ने अपने ऊपर ले ली थी, ले ली और स्थानीय शासन के जरिए 10 लाख मकान बनवाए गए। सरकार शहर के आसपास उपशहरी बस्तियाँ अस्तित्व में आ चुकी थी। नंबर पाँच, लोगों को उपनगरीय बस्तियों से शहर तक लाने के लिए परिवहन की कोई सुविधा नहीं थी। नंबर छः, लोगों को उपशहरी बस्तियों में रहने के लिए तभी तैयार किया जाता था जबकि सार्वजनिक परिवहन व्यवस्था बनाई जाती। नंबर सात, इसी बात को ध्यान में रखकर लंदन में भूमिगत रेलवे का निर्माण किया गया। लंदन की भूमिगत रेलवे ने आवास की समस्या को काफ़ी हद तक हल कर दिया था। लोग इसके जरिए शहर के भीतर बाहर आ जा सकते थे। भूमिगत रेलवे की आलोचना के कारण भूमिगत की सबसे पहली भूमिगत रेल के पहले खंड का उद्घाटन 10 जनवरी अठारह को किया गया। पहले दिन दस हज़ार यात्रियों ने इसमें यात्रा की। 1880 तक भूमिगत रेल नेटवर्क का विस्तार हो चुका था। प्रारंभ में भूमिगत यात्रा की कल्पना से लोग डर जाते थे। इस भूमिगत रेल की निम्नलिखित आधारों पर आलोचना की जाने लगी। नंबर एक, रेल के डिब्बों डिब्बे मुसाफिरों से भरे रहते थे। डिब्बे का महार माहौल सल्फर, कोयले की धूल और ऊपर लगे गैस के लैंप से निकलती गंध से भरा हुआ था। नंबर दो, लोग अपने गंतव्य स्थल पर पहुँचने तक श्वासावरोधक और गर्मी के कारण बेहाल हो जाते थे। लोगों का कहना था कि इन रेलगाड़ियों को फ़ौरन बंद कर देना चाहिए क्योंकि यह स्वास्थ्य के लिए खतरा है। नंबर तीन, बहुत सारे लोगों का मानना था कि इन लोह दैत्यों ने शहर में अफरा तफरी और अस्वास्थ्यकर माहौल बढ़ा दिया है।
नंबर चार, भूमिगत रेलवे के निर्माण की प्रक्रिया में होने वाले बेहिसाब विनाश के कारण भी लोगों ने इसका विरोध किया। एक नागरिक का कहना था कि मकान गिरा दिए गए, सड़कों को तोड़कर बंद कर दिया गया, जमीन में गहरे गड्ढे और खाइयाँ खोद दी गई और चारों तरफ बेहिसाब मिट्टी और धूल के अंबार लगा दिए गए। इस प्रकार लंदन में बनी भूमिगत रेलवे के कारण लंदन के गरीबों की काफ़ी बड़ी संख्या में उजाड़ा गया, संख्या में उजाड़ा गया। इन सारी आलोचनाओं के बावजूद इन भूमिगत रेलवे को जबरन ज़बरदस्त कामयाबी हासिल हुई। प्रश्न नंबर तीन, पेरिस के हॉस्मानीकरण की क्या अभिप्राय हैं? इस तरह के विकास को आप किस हद तक सही या गलत मानते हैं? इस बात का समर्थन या विरोध करते हुए अखबार के संपादक को पत्र लिखिए और इसमें अपने दृष्टिकोण के पक्ष में कारण दीजिए। उत्तर, पेरिस का हॉस्मानीकरण अठारह सौ बावन में लुई नेपोलियन तृतीय को फ्रांस का राष्ट्रपति घोषित किया गया। सम्राट बनते ही उसने पेरिस के पुनर्निर्माण का कार्य प्रारंभ किया। इसके लिए उसने बैरान हासमान नामक वास्तुकार को चुना, जिसने सत्रह वर्षों अठारह सौ बावन से अट्ठावन सौ उनसठ में यह कार्य पूर्ण किया। इसके लिए उसने पेरिस के मध्य से गरीबी, गरीबों की बस्तियों को साफ किया ताकि कोई विद्रोह ना हो। शहर में सीधी और चौड़ी सड़कें बनाई गई, खुले मैदान बनाए गए और बड़े बड़े पेड़ लगवाए गए तथा सुरक्षा के लिए पुलिस का प्रबंध किया गया, पानी का प्रबंध किया गया और बस अड्डे बनाए गए। इस कायाकल्प को पेरिस का हॉस्मानीकरण कहा जाता है। इस कार्य में लाखों लोगों को रोजगार प्राप्त हुआ। पक्ष में तर्क। नंबर एक, इससे पेरिस का पुनर्निर्माण हुआ। नंबर दो, इस सड़कों को चौड़ा किया गया और उसके दोनों के किनारों पर छायादार वृक्ष लगाए गए। नंबर तीन, खुले मैदान बनाए गए। नंबर चार, सुरक्षा व्यवस्था को मजबूत किया गया और रात में गश्त प्रारंभ की गई। नंबर पाँच, हजारों लोगों को रोजगार मिला। नंबर छः, शहर में पानी की व्यवस्था की गई। नंबर सात, बस अड्डे बनाए गए यानी आवागमन की व्यवस्था को भी सुधारा गया। विपक्ष में तर्क। नंबर एक, इसमें लिए, इसके लिए लगभग तीन लाख पचास हज़ार लोगों के घरों को उजाड़ा गया। नंबर दो, गरीबों की बस्तियों को उजाड़ा गया। नंबर तीन, प्राचीन जीवन पद्धति जिसमें मेल मिलाप और अपनापन था वह खत्म हो गया, उसकी जगह उच्च वर्गीय संस्कृति की स्थापना हुई। नंबर चार, इससे वृद्ध और परंपरागत विचारधाराओं, विचारधारा वाले लोगों का बहुत दुख हुआ, लोगों को बहुत दुख हुआ, उनकी भावनाओं को ठेस पहुंची। अखबार के संपादक को पत्र। संपादक जी, हिंदुस्तान टाइम्स दिल्ली। विषय, हॉस्मानीकरण के पक्ष में विचार।
अखबार फ्रांस के ज़्यादातर लोगों द्वारा पढ़ा जाता है। अतः मैं आपके अखबार के माध्यम से पेरिस हॉसमानीकरण के पक्ष में अपने विचार व्यक्त करना चाहता हूँ। यद्यपि इसके विरोध में कई जगहों पर प्रदर्शन आदि हो रहे हैं, पर हमें इसके अच्छे पक्ष को भी देखना चाहिए जो इन नवीन रचना का उद्देश्य है। इससे पेरिस का पुनर्निर्माण हुआ है, शहर की गंदगी साफ हुई है, सुरक्षा, यातायात, पानी आदि की व्यवस्थाओं में सुधार हुआ है। पर्यावरण और लोगों के स्वास्थ्य को ध्यान में रखते हुए सड़कों के दोनों तरफ छायादार वृक्ष लगाए गए हैं तथा बाग बनाए गए हैं। सड़कों को सीधा और चौड़ा किया जा रहा है। इससे पेरिस एक नवीन रूप लेकर सामने आ रहा है, जो आने वाले समय में सबके आकर्षण का केंद्र बनेगा। अतः मैं हॉसमानीकरण का समर्थन करता हूँ और चाहता हूँ कि आप मेरे पत्र को अपने अखबार में छापकर अन्य लोगों को भी इस परिवर्तन के पक्ष में सोच विचार करने का मौका दें। भवदीय क ख ग। प्रश्न नंबर चार, सरकारी नियमत नियमन और नए कानूनों ने प्रदूषण की समस्या को किस हद तक हल किया? निम्नलिखित के स्तर में परिवर्तन के लिए बने कानूनों की सफलता और विफल का एक एक उदाहरण दीजिए। नंबर एक, सार्वजनिक जीवन, ख, निजी जीवन। उत्तर, औद्योगिकीकरण के कारण लंदन की बढ़ती आबादी ने सफाई और स्वास्थ्य संबंधित अनेक समस्याएँ पैदा कर दी। गरीबों के एक कमरे वाले मकानों में जनता के स्वास्थ्य के लिए खतरा उत्पन्न हो रहा था। इन मकानों में भीड़ रहती थी, हवा हवा निकासी का इंतजाम नहीं था। लंदन को साफ सुथरा बनाने के लिए तरह तरह के प्रयास किए गए। भीड़ भरी बस्तियों की भीड़ कम करने, खुले स्थानों पर हरा भरा बनाने, आबादी कम करने और शहर को योजना अनुसार बसाने के लिए कोशिशें शुरू कर दी गईं। क, सार्वजनिक जीवन में सुधार लाने के लिए उठाए गए कदम। नंबर एक, मकानों की भारी किल्लत के असर को काबू करने के लिए प्रथम विश्व युद्ध के दौरान किराया नियंत्रण कानून लागू किया गया। नंबर दो, वास्तुकार और योजनाकार एबेनेजर हावर्ड ने गार्डन सिटी की अवधारणा दी, जिन्होंने एक शहर एक ऐसे शहर का खाका खींचा जहाँ पेड़ पौधों की भरमार हो और जहाँ लोग रहते भी हों, काम भी करते हों। नंबर तीन, हावर्ड के विचारों के आधार पर रेमंड अनवीन और वेरी पार्कर के न्यू आर्जविक नाम से एक गार्डन सिटी का डिज़ाइन तैयार किया। इसमें साझा बाग, बगीचे, खूबसूरत नज़ारों का इंतज़ाम किया गया था। हर चीज़ को बड़ी बारीकी से सजाया गया था। नंबर चार, लंदन के इर्द गिर्द हरी पट्टी विकसित हो गई। ख, निजी जीवन में सुधार के कदम। नंबर एक, बर्लिन और न्यूयॉर्क जैसे शहरों की तर्ज पर अपार्टमेंट की विशाल ब्लॉक बनाए गए। नंबर दो, विश्व युद्ध के दौरान मजदूर वर्ग के लिए आवास का इंतज़ाम करने की ज़िम्मेदारी ब्रिटिश राज्य ने अपने ऊपर ले ली और स्थानीय शासन के ज़रिए दस लाख मकान बनाए गए। इस प्रकार प्रदूषण कम करने के लिए सरकार ने कई कदम उठाए, किंतु उसका फ़ायदा केवल समाज के अमीर वर्ग को ही मिला। गार्डन सिटी में बने मकानों को केवल खाते पीते कामगार ही खरीद सकते थे। लंदन व पेरिस के अमीर देहात में अवकाश गृह बनाने का खर्च उठा सकते थे, किंतु यह विकल्प सबके पास नहीं था। परियोजना कार्य प्रश्न। प्रश्न नंबर तीन, इस अध्याय में जिन बम्बैया फ़िल्मों का उल्लेख किया गया है, उनमें से कोई एक फ़िल्म देखिए। अब इस अध्याय में उल्लेखित एक फ़िल्म और बम्बई पर आधारित किसी हालिया फ़िल्म में शहर को किस तरह दिखाया गया है, इसकी तुलना कीजिए। उत्तर, इस अध्याय में बम्बई शहर की वास्तविकता पर आधारित दो फ़िल्में सी आई डी और गेस्ट हाउस का उल्लेख किया गया है। यदि हम 1956 में बनी सी I D की तुलना 2007 से बनी ट्रैफ़िक सिग्नल से करें तो इनमें यह अंतर स्पष्ट नज़र आएगा। क्रमशः सी I D number एक, इसमें जनसंख्या के फैलाव को दर्शाया गया है। नंबर दो, इसमें डांस क्लब दिखाए गए हैं। नंबर तीन, इसमें भिखारी सड़कों या मंदिरों या डांस क्लबों के बाहर ही भीख मांगते दिखाए गए हैं। नंबर चार, इस फ़िल्म में बोली गई भाषा केवल हिंदी है। नंबर पाँच, इसमें अपराध जगत दादागिरी का रूप नहीं है, यानी अपराधी का अपना दल है जिसका क्षेत्र सीमित है और वह खुलेआम अपराध नहीं करता है। नंबर छः, इसमें सड़कें साफ़ सुथरी हैं। नंबर सात, इस फ़िल्म में नायक द्वारा किए गए लड़ाई वाले दृश्य साधारण और अवास्तविक से लगते हैं। नंबर आठ, इस फ़िल्म में तकनीकी आधार काफ़ी कमज़ोर है, परंतु संगीत का पक्ष मधुर और मन को छूने वाला है। ट्रैफ़िक सिग्नल, इसमें शहर के बढ़ते फैलाव का विकृत रूप दिखाया गया है। इसमें बार, क्लब और डिस्कोथेक आदि दिखाए गए हैं। इसमें भिखारी सड़कों या मंदिरों, डांस क्लबों के अतिरिक्त ट्रैफ़िक सिग्नल पर भीख मांगते हुए दिखाए गए हैं। इस फ़िल्म की भाषा बम्बई है। इसमें हिंदी, मराठी, इंग्लिश के शब्दों का प्रयोग हुआ है। इसमें शब्दों को बिगड़े रूप में बोला जाता है, जैसे करेला को केर इला आदि। इसमें अपराध जगत दादागिरी के रूप में है, यानी इसमें अपराधियों को के छोटे छोटे समूह हैं, जिनके अपने क्षेत्र बटे हुए हैं। सभी आपस में लड़ते हैं और अशांति फैलाते हैं। इसमें हर जगह गंदगी फैली हुई दिखाई हुई, इसमें हर जगह गंदगी फैली हुई दिखाई गई है। इसमें लड़ाई और मार धाड़ वाले दृश्य काफ़ी वास्तविक नज़र आते हैं। इसमें तकनीक आधार मजबूत है और गीत संगीत साधारण है, जो लोगों को कम आकर्षित करता है। अगर वीडियो अच्छी लगी तो वीडियो को लाइक करें, शेयर करें, कमेंट करें और नेक्स्ट वीडियो के लिए चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें। थैंक यू फॉर वाचिंग.